चलो स्टूडेंट्स, तो आज हम देखेंगे probability और इससे रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, इवेंट्स, टाइप्स ऑफ इवेंट्स, सब चीज़ें आज क्लियर कर लेंगे। तो first of all probability, probability का डेफिनेशन क्या होता है? Probability is the branch of mathematics concerning numerical description of how likely an event is to occur or how likely it is that a proposition is true. ये सिर्फ एक डेफिनेशन है, कभी आपको कहीं एग्जाम में पूछा गया डिफाइन probability तो आप ये लिख देना। अब इसका एग्जाम्पल क्या है? A simple example is the tossing a fair coin. First of all probability का मतलब क्या होता है कि चांसेस, किसी भी चीज़ का चांसेस क्या है, चांसेस होता है probability का मतलब। तो एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे एक कॉइन है, हम लोग ने कॉइन को उड़ाते हैं, ये जो कॉइन होता है अपना नॉर्मल कॉइन, हेड और टेल, तो जब उड़ाएँगे तो अपने को क्या क्या मिल सकता है, या तो हेड मिल सकता है या तो टेल मिल सकता है। अगर एक कॉइन उड़ाए, एक कॉइन उड़ाएँगे या तो हेड मिलेगा या तो टेल मिलेगा। अब ऐसा तो नहीं है ना एक कॉइन उड़ाए तो दो एच मिलेगा और एक टी मिलेगा, नहीं ना। तो एक हेड, एक कॉइन उड़ाने के चांसेस क्या है, उसकी probability क्या है, या तो एच है या तो टी है, या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम देखेंगे probability क्या होता है और उसके कुछ कॉन्सेप्ट डालेंगे, उससे रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट आज देख लेंगे, बेसिक्स देख लेंगे। तो probability, probability मतलब होता है चांसेस। जैसे ये पहला एग्जांपल देखते हैं हम, क्या लायन उड़ सकता है? लायन उड़ सकता है क्या? जाहिर सी बात है वो तो नहीं उड़ सकता। तो the probability of a lion being able to fly is zero, मतलब किसी भी लायन के उड़ने का probability क्या है, ज़ीरो है। अब सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं, what is the probability of getting natural number of a fair die. Die मतलब जो सांप सीढ़ी में हम लोग जो जिस डाई से घुमाते हैं ना उसको बोलते हैं डाई, वो कुछ ऐसा दिखता है। अब वो डाई को हम जब थ्रो करते हैं तो चांसेस के उन से नंबर आने के होते हैं, वन के होते हैं, टू के होते हैं, थ्री के होते हैं, फोर होते हैं, फाइव होते हैं, सिक्स होते हैं, ये छः ही चांसेस होते हैं अपने को। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, the probability of getting natural number is one, मतलब किसी भी नेचुरल नंबर का जो probability होगा ना वो हमेशा वन ही होगा। क्यों? अब नेचुरल नंबर तो ये सब है, इसमें से छः नेचुरल नंबर है। अभी देखो probability का ये फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला का मतलब क्या है, number of ways of an of an event can occur upon total possible event. तो इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी इवेंट को ऑक्योर करने का कितने वेव्स हैं, जैसे नंबर वन लिया, नंबर वन के चांसेस कितने आने के, एक बार मैंने थ्रो किया तो नंबर वन आने के चांसेस कितने, एक ही बार चांसेस है ना, एक डाई किया, एक डाई थ्रो किया तो एक ही चांस है वन नंबर वन आने के, दो वन तो आ ही नहीं सकता, इसलिए नंबर ऑफ फेज में ये वन आ जाएगा।
और अपन total possible event, total possible event कितने अपने पास? छः है ना, छः है, छः इवेंट है, छः चांसेस है, छः नंबर आने के चांस है, इसलिए छः, इसलिए वन बाई सिक्स। ये प्रो, ये हो गया probability के फॉर्मूला के अकॉर्डिंगली। अभी सेकंड एग्जांपल देख लेते हैं, toss of a fair coin. Fair coin को अगर हम लोग उड़ाए, एक सिक्का को उड़ाए, तो उसका चांसेस क्या होता है? या तो हेड आने के चांस होते हैं या तो टेल आने के चांस होते हैं। अब यहाँ पे क्या पूछा है, probability ऑफ हेड, हेड आने के क्या चांसेस अपने पास? अब एक कॉइन उड़ाया तो या तो एक बार हेड आएगा या तो एक बार टेल आएगा, तो हेड आने के चांसेस कितने, एक ही है। अब टोटल पॉसिबल आउट इवेंट्स, मतलब दो इवेंट्स है ना टोटल, यहाँ पे नंबर ऑफ एस कितना है, दो है, इसलिए डिवाइड बाय टू कर दिया मैंने अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला, ये होगा zero point five. Same probability of tail क्या हो जाएगा, one by two is equal to zero point five. हम देखते हैं अभी probability एक्सपेरिमेंट क्या होता है। अब probability experiment is an action through which a specific result outcomes are obtain. कोई भी एक एक्सपेरिमेंट किए हम लोग ने, कुछ भी चीज़ परफॉर्म किए जिससे हम लोग को एक रिजल्ट मिल रहा है, उसको बोलते हैं probability इवेंट। जैसे एक फ्लिप ऑफ कॉइन किए तो उसका रिजल्ट मिलेगा अपने को हेड और टेल। अब देखते हैं कि ट्रायल क्या होता है। Trial of an experiment is nothing but performing the experiment once. Trial क्या होता है? कोई भी एक्सपेरिमेंट हो जिसको बस परफॉर्म कर लिया एक बार में, उसको बोलते हैं ट्रायल। अब आउटकम क्या होता है? Any result of an experiment is defined as outcome. मतलब किसी भी एक्सपेरिमेंट का जो रिजल्ट आता है उसको बोलते हैं आउटकम। जैसे एक कॉइन को मैंने एक बार उड़ाया तो उसका आउटकम और उसका रिजल्ट क्या मिलेगा अपने को, या तो हेड मिलेगा या तो टेल मिलेगा। तो ये जो दो है ना, इसको बोलते हैं आउटकम। अब देखते हैं what is random experiment. A random experiment is an experiment or a process for which there are more than one possible outcome and outcomes cannot be predicted. Random experiment क्या बोलता है कि जो एक्सपेरिमेंट है उसमें जो आउटकम्स है ना, आउटकम्स वो एक से ज़्यादा होंगे, और जो आउटकम्स है ना, जो आउटकम आएगा ना उसको हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। जैसे एक एग्जांपल देख लेते हैं, ब्लड ग्रुप इज चेक्ड. अगर हम किसी इंसान का ब्लड ग्रुप चेक करवाने जाते हैं तो उसका आउटकम क्या क्या हो सकते हैं, जीरो, ए, बी और ए बी। ये तो आउटकम्स हो गए, ये एक से ज़्यादा आउटकम्स है जो इस सेंटेंस को सेटिस्फाइड कर रहा है। और सेकंड से चांसेस क्या है, सेकंड सेंटेंस क्या बोल रहा है कि आउटकम्स क्या है उसको क्या कर सकते हैं, वो प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हम। अब बिना आप चेकअप, अब जब ब्लड ग्रुप चेक करवाने गए हो, बिना रिपोर्ट के आपको पता चलेगा क्या कि कौन सा ब्लड ग्रुप है उस बंदे में? नहीं ना। तो इसलिए आउटकम्स के नॉट बी प्रिडिक्ट, ये सेकंड सेंटेंस भी सेटिस्फाइड कर रहा है। अब देखो इसको लिख कैसे सकते हैं, in a random experiment since outcomes are uncertain and unpredictable, unpredictable होता है result. For a random experiment we can list all the possible outcomes before the trial of an experiment.
We can list ना, जैसे मैंने बोला कि ब्लड ग्रुप चेक कराने जा रहे हैं तो उसके आउटकम्स हम लोग पहले ही बना सकते हैं, ये आउटकम्स बना सकते हैं हम पहले ही। तो ये होता है रैंडम एक्सपेरिमेंट। देखते हैं कि सैंपल स्पेस और सैंपल पॉइंट क्या होता है। समझो मैंने एक डाई डाई को फेंका, एक सांप सीढ़ी वाला जो डाई रहता है उसको मैंने फेंका, तो क्या क्या आएगा? वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है, सिक्स आ सकता है। तो ये सब क्या है? सैंपल पॉइंट्स है। वन एक सैंपल पॉइंट है, टू भी सैंपल पॉइंट है, थ्री भी सैंपल पॉइंट है, फोर भी सैंपल पॉइंट है, फाइव भी सैंपल पॉइंट है, सिक्स भी सैंपल पॉइंट है। अब देखते हैं सैंपल स्पेस क्या होता है। Sample space is denoted by, sample space को डिनोट कैसे करते हैं? कैपिटल एस से। और a sample space is the set of all the possible outcomes in an experiment. Sample space क्या होता है कि एक्सपेरिमेंट के जितने भी रिजल्ट है, सारे रिजल्ट्स उसको बोलते हैं सैंपल स्पेस। जैसे a die is thrown, a die is thrown, तो क्या रिजल्ट मिलेगा अपने को? One two three four five six. ये सब, ये सब क्या है? ये है सैंपल स्पेस। अब एक और एग्जांपल देखते हैं, टू कॉइन्स आर टॉस्ड। तो सैंपल स्पेस के बनाने के तीन तरीके होता है, एक लिस्ट, एक लिस्ट टाइप होता है, टेबल टाइप होता है और थ्री डाई, ट्री डायग्राम टाइप होता है। तो लिस्ट टाइप कैसे लिखते हैं? ऐसा लिखते हैं, टू कॉइन्स आर टॉस्ड है ना, दो कॉइन्स जब टॉस्ड है तो ये चांसेस आएगा H H H T T H और टी टी, ये है लिस्ट टाइप। अब टेबल टाइप कैसा बनाएंगे? देखो ये एक कॉइन का हो गया और ये दूसरे कॉइन का हो गया। अब ये दोनों को मल्टीप्लाई करो, H H H T T H और टी टी। अब टी डायग्राम से कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? एच टी एच और टी एच और टी, ये H H H H H T H T T H T H T T T T. तो सैंपल स्पेस, सैंपल स्पेस क्या हो गया टू कॉइन का? ये हो गया सैंपल स्पेस। ठीक है, सैंपल पॉइंट, सैंपल पॉइंट क्या होता है? Element of a sample space for an experiment are called a sample point. जैसे मैंने बोला अ रोलर डाई, मैंने एक डाई को फेंका तो उसका सैंपल स्पेस क्या हो जाएगा? One two three four five six. Number of S कितना हो गया? Six. Element of sample space, ये इसके एलिमेंट जितने भी सैंपल स्पेस के एलिमेंट हैं उसको बोलते हैं सैंपल पॉइंट। अब देखते हैं depending on the number of sample space और सैंपल पॉइंट, ये दो चीज़ में कन्वर्ट हुआ है, डिफ्रेंशिएट हुआ है। किसमें? डिस्क्रीट सैंपल स्पेस और continuous sample space. Discrete sample space में क्या होता है? फाइनाइट होता है और काउंटेबल इन्फिनाइट होता है। और कंटिन्यूस सैंपल स्पेस में क्या होता है? अनकाउंटेबली इन्फिनाइट होता है। मैं आपको अभी अच्छे से बताता हूँ, एग्जांपल देके तो आपको समझ जाएगा। अब discrete sample space, discrete sample space is a sample space containing finite number of point और countably infinite number of point is called a discrete sample space. Discrete sample space क्या होता है? अगर जो सैंपल स्पेस है, मतलब ये, ये जो सैंपल स्पेस है वो फाइनाइट है, फाइनाइट है और उसको हम गिन सकते हैं, वो हो गया डिस्क्रीट सैंपल स्पेस।
डिस्क्रीट सैंपल स्पेस या तो फाइनाइट सैंपल स्पेस होगा या तो काउंटेबली इन्फिनाइट सैंपल स्पेस होगा। अभी हम आगे देखते हैं कि फाइनाइट सैंपल स्पेस क्या होता है और काउंटेबली इन्फिनाइट सैंपल स्पेस क्या होता है। तो finite sample space, a finite sample space S is called a finite sample space if the number element in S is finite. Finite मतलब जो नंबर ऑफ एस है वो फाइनाइट हो, वो कहीं कहीं जाके ख़त्म हो जाएंगे। जैसे ये देखो वन से चालू हो सिक्स पे कन्वर्ट हो गया, सिक्स पे ख़त्म हो गया, उसको बोलते हैं फाइनाइट। इसका मतलब होता है फाइनाइट है ये सैंपल स्पेस क्या है, फाइनाइट सैंपल स्पेस है। Where N is the number of possible outcomes. For example toss of a coin S is equal to H और टेन, एच और टी, ये क्या है, फाइनाइट है, इसलिए यहाँ पे नंबर ऑफ एस कितना होगा, टू। अब देखते हैं काउंटेबली इन्फिनाइट सैंपल स्पेस क्या होता है। A sample space S is called countably infinite sample space if the number of the element in S are countably infinite. मतलब एक सैंपल स्पेस है उसको हम गिन सकते हैं लेकिन वो इन्फिनाइट होगा, वो रुकेगा नहीं। जैसे कि एग्जांपल देखते हैं, the number of miss call receive on a particular day. जैसे आपको मिस कॉल्स आते हैं, समझो सुबह उठा आपको एक मिस कॉल आया, फिर एक और मिस कॉल आएगा, ऐसे ही मिस कॉल आते जाएगा, फ़ोन आते जाएगा, वो आप उसको रोक नहीं सकते ना, वो रुकेगा नहीं ना आपको, इसलिए उसको क्या बोलते हैं, काउंटेबली इन्फिनाइट सैंपल स्पेस। चलो अब देखते हैं कि कंटिन्यूस सैंपल स्पेस क्या होता है। A sample space S is called continuous sample space if the number of element in S are uncountably infinite. अगर किसी भी सैंपल स्पेस का जो नंबर हो वो अनकाउंटेबली हो और इन्फिनाइट हो तो उसको क्या बोलेंगे, continuous sample space. If a sample space contain uncountable infinite number of element or event, then the sample space is called continuous sample space. Example, measuring room temperature from time one to time two. समझो दोपहर के एक बजे से शाम के पाँच बजे तक हम लोग टेम्परेचर मेजर करें तो वो काउंटेबल नहीं होगा ना, टाइम टाइम टू बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, इन्फिनाइट है, बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, रुकेगा नहीं रुकेगा, कम होगा ज़्यादा होगा, तो उस, उसको काउंट नहीं कर सकते ना, इसलिए बोलते हैं वो कंटिन्यूस होते जाएगा, इसलिए वो क्या हो गया, कंटिन्यूस सैंपल स्पेस। दूसरा एग्जाम्पल देख लो, exact mass of a random animal. अगर किसी भी एनिमल का हम लोग एग्जैक्ट मास मेजर किए तो वो क्या क्या हो सकता है, वो कैसे हो सकता है, one two three point seven five nine two one zero हो सकता है, जीरो पॉइंट जीरो वन हो सकता है, जीरो पॉइंट जीरो वन टू भी हो सकता है, जीरो पॉइंट जीरो वन थ्री भी हो सकता है, जीरो पॉइंट जीरो टू भी हो सकता है। ये क्या कंटिन्यूस होते जा रहे हैं, इसलिए उसको क्या बोलेंगे, कंटिन्यूस सैंपल स्पेस। अब देखते हैं कि इवेंट, इवेंट क्या होता है, collection of outcomes from the sample space. We say that an event occurs if any one of the outcomes in the event occur. It is also defined as a subset of sample space. मतलब सब सबसेट क्या होता है, जैसे एक सेट है एच और टी, इसका सबसेट क्या हो जाएगा, या तो एच होगा, एच को भी सबसेट बोलते हैं, और ये टी भी सबसेट है। समझिए सबसेट क्या होता है, ये किसी भी सैंपल स्पेस का एलिमेंट वो होता है सबसेट। तो देखो फॉर एग्जांपल मैंने क्या ले लिया, एस, एच और टी। यहाँ पे जो एच और टी क्या है, सबसेट है, किसके, एस के सबसेट है, ठीक है। और ये जो अगर हमने ये एक एच सबसेट लिया तो ये क्या हो गया, एक इवेंट हो गया, और टी भी क्या हो गया, एक इवेंट हो गया, दोनों के अलग अलग इवेंट हो गए। यहाँ पे एक और एग्जांपल देता हूँ, जैसे ये जो नंबर ऑफ एस है, अ डाई स्टोन किया, तो इसके स्मॉल सेट क्या होते हैं, सबसेट होते हैं। जैसे छोटे छोटे पार्ट वन और टू, ये क्या सबसेट हो गया, वन क्या हो गया, सबसेट हो गया, ये दोनों क्या हो गए, इवेंट हो गए। इसको आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, जो नंबर ऑफ जो एस होता है उसको फादर मान लो, और जो इवेंट होते हैं उसके संत मान लो, बच्चे मान लो। किसी भी इवेंट का probability आने का चांसेस क्या होता है वो देखते हैं। Must lie between zero and one, वो ज़ीरो और वन के बीच में ऑकर होना चाहिए। और जीरो अगर समझो जीरो आया तो उसका मतलब क्या है, जो इवेंट will not occur, और अगर वन आया तो that implies that the event will occur. अब देखते हैं टाइप्स ऑफ इवेंट्स क्या होता है। एलिमेंट्री इवेंट होता है और सिंपल एलिमेंट, या तो इसको एलिमेंट्री इवेंट बोल सकते हो आप, या तो सिंपल इवेंट बोल सकते हो। तो इसका मतलब क्या होता है, any event consisting of a single point of a sample space is known as simple event in a probability. इस सेंटेंस का मतलब क्या है, अगर कोई भी सैंपल स्पेस है, सैंपल स्पेस में से any event consist of a single point of sample space, मतलब कोई भी इवेंट सैंपल स्पेस का एक भी पॉइंट ऑक्योर लिया या कंसीडर हुआ या तो उसने लिया, तो ई को क्या बोलेंगे, सिंपल इवेंट बोलेंगे। फॉर एग्जांपल ये एस है, अब यहाँ पे ई क्या हो गया, इवेंट ई, इवेंट में क्या आ रहा है, सेवेंटी एट आ रहा है, वो किसका एलिमेंट है, नंबर ऑफ एस का, एस का एलिमेंट है ना, तो यहाँ पे ई क्या कहलाएगा, सिंपल इवेंट कहलाएगा। अब देखते हैं impossible event. If the probability of occurrence of an event is zero, such a event is called a impossible event. In other words, the event empty set is known as impossible event. Impossible event जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, एस लिया मैंने, नंबर ऑफ एस लिया, अ डाई स्टोन। अब मैं बोल रहा हूँ डाई थ्रो किया वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। अब मैंने पूछा कि सेवन, नंबर सेवन आने का चांसेस क्या है, नंबर सेवन तो आ ही नहीं सकता ना, क्योंकि डाइस में सिर्फ वन टू छः के बीच में नंबर होता है, तो उसको क्या बोलेंगे, इम्पॉसिबल इवेंट। अब देखते हैं सर्टन और श्योर इवेंट। सर्टन और श्योर इवेंट क्या होता है, if the probability of an occurrence of an event is one, मतलब किसी भी इवेंट का probability आने का चांसेस वन होता है तो इसको बोलते हैं श्योर इवेंट। अब देखते हैं इक्वली लाइक इवेंट क्या होता है। समझो मैंने एक डाई थ्रो किया, उसमें नंबर क्या क्या आ सकते हैं, one two three four five six. अब मैं बोल रहा हूँ कि number probability of number one, एक आने के चांसेस कितने, एक ही है ना, एक ही चांसेस है। और टोटल टोटल चांसेस कितने? छः है, इसलिए वन बाई सिक्स। इसका फॉर्मूला क्या होता है? अगर मैंने वन लिया तो ये होता है number of one is equal to chances of one. इसे शॉर्टकट में याद करो, ये एकदम प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है फॉर्मूला, इसलिए मैंने फॉर्मूला पहले पेज से बताया था आपको। ना chances of number one upon number of S, ये है नंबर ऑफ, ये है एस, ये सैंपल स्पेस, इसका टोटल नंबर ऑफ एस कितना है इज इक्वल टू सिक्स। वैसे मैंने बोला कि दो नंबर आने के चांसेस कितने हैं, एक चांसेस है ना, और टोटल इवेंट कितना है, सिक्स है। अब यहाँ तक मैंने पूछा बोला कि probability ऑफ नंबर थ्री आने के चांसेस कितने हैं, तो इसका भी आंसर वन बाई सिक्स आएगा। तो सबके आंसर सेम आ रहे हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, इक्वली लाइक इवेंट। अगर डेफिनेशन से देखा जाए तो one or more outcomes equally like events which have the same chance of occurring probability, जिसके एक और एक से एक या तो एक से ज़्यादा इवेंट के आने के जो probability के चांसेस है वो सेम होते हैं, तो उसको बोलते हैं इक्वली लाइक इवेंट।
देखते हैं कि एग्जॉस्टिव इवेंट क्या होता है। A set of events is called exhaustive if all the events together consume the entire sample space. यहाँ पे आप एग्जांपल दोगे तो आप समझ जाओगे। ये सेंटेंस है, ये आप डेफिनेशन है, डिफाइन है, define. That is event A and B are exhaustive if A union B is equal to B. मतलब कोई भी समझो ये एक ए इवेंट है और एक बी इवेंट है, दोनों को ऐड करके अगर सैंपल स्पेस का नंबर मिल रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, एग्जॉस्टिव इवेंट। फॉर एग्जांपल अगर ये यहाँ पे सैंपल स्पेस क्या है, वन टू सिक्स है, अगर ई वन और ई टू क्या है, इसके दो दो इवेंट्स हैं, such that E E one consist of the number less than three. मैंने क्या बोला, ई वन क्या कंसिस्ट कर रहा है, नंबर लेस देन थ्री, तो लेस देन नंबर थ्री क्या हो जाएगा, लेस देन थ्री क्या हो जाएगा, टू और वन, इसलिए ई वन क्या हो गया, वन और टू। अब यहाँ पे देखो ई टू क्या है, consist of number greater than two, दो से बड़ा नंबर कंसिस्ट कर रहा है, तो क्या होगा, three four five six, three four five six. अब देखो ये दोनों को ऐड करो, दोनों को जब ऐड करोगे तो क्या मिलेगा, ऐड मतलब वो वाला ऐड नहीं कि वन प्लस वन थ्री, दोनों को मिलाओ तो क्या मिल रहा है, one two three four five six, one two six number मिल रहा है ना। सैंपल स्पेस देखो क्या था, वन टू सिक्स, तो ये क्या हो जाएगा, E one and E two are exhaustive event. अब देखते हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या होता है। For any event E there exist another event E one which represent that the remaining element of the same sample space is equal to is known as complete. अब देखते हैं कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट क्या होता है। If the occurrence of one event excludes the occurrence of the another event, such events are called mutually exclusive event. इसको अभी देखेंगे, आपको अच्छे से समझेगा, एग्जांपल दूंगा तुम्हें। अब that is two events do not have any common point. For example अगर कोई भी दो इवेंट है जिसका एक भी, जिसमें कोई भी एक कॉमन पॉइंट नहीं आ रहा है, फॉर एग्जांपल, एग्जांपल देखते हैं, ये सैंपल स्पेस क्या है, one two three four five six. अगर E one and E two are the two events, ये जो ई वन और ई टू क्या है, कोई भी दो इवेंट है, तो यहाँ पे क्या है, such that E one consist of number less than three. E one क्या कंसिस्ट कर रहा है, नंबर लेस देन थ्री, तो ई वन क्या हो जाएगा, लेस देन नंबर थ्री क्या हो जाएगा, टू और वन, इसलिए मैंने टू और वन लिख दिया। और E two consist of number greater than four, तो क्या ग्रेटर देन फोर क्या आ जाएगा, फाइव और सिक्स। यहाँ पे देखो कोई भी कॉमन पॉइंट है क्या, नहीं है, इसमें वन और टू है, इसमें फाइव और सिक्स है, तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, then E one and E two are mutually exclusive event, समझे। यहाँ पे देखो ए और बी कोई कॉमन पॉइंट है क्या, ये वेन डायग्राम से थ्रू एग्जाम्पल है, तो नहीं है ना कोई भी कॉमन पॉइंट, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। और यहाँ पे क्या बोलेंगे, यहाँ पे देखो ये पॉइंट मिल रहा है ना, तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, A and B are not mutually exclusive. चलो अब देखते हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या होता है। For any event E one there exist another event E one dash which represent the remaining elements of the sample space S. इसका फॉर्मूला क्या होता है, E one is equal to S minus E one dash. अब देखते हैं एग्जाम्पल देखेंगे तो आप समझ जाओगे। एग्जाम्पल क्या दिया है, if a die is rolled, अगर डाई फेंका जा रहा है तो सैंपल स्पेस क्या हो जाएगा, one two three four five six. अब क्या है, if the if if event E one represent all the outcomes which is greater than four, E one क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ग्रेटर देन फोर, तो क्या मिलेगा अपने को फाइव और सिक्स, इसलिए ई वन क्या हो गया, फाइव और सिक्स। अब ई वन तो मिल गया, अब एस भी है अपने पास। अब ई वन डैश क्या होता है, ई वन डैश क्या होता है कि जो ये ई वन है ना, ई वन, इसको छोड़ के जो भी एलिमेंट सैंपल स्पेस में है ना वो होता है ई वन डैश। अब फाइव सी को छोड़ के, फाइव और सिक्स को छोड़ के सैंपल स्पेस में कौन कौन से नंबर है, वन टू थ्री फोर, तो ये क्या हो जाएगा, E one dash, E one dash. इसलिए यहाँ पे जो ई वन डैश है वो क्या है, complement of the event one और complement of the event E one. ये जो ई वन डैश है ना वो क्या है, ई वन का क्या है, कॉम्प्लीमेंट है। Similarly the complement of the E one, E two, E three का क्या हो जाएगा, ई वन का क्या हो जाएगा, ई वन डैश हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट्री वन, ई टू का क्या हो जाएगा, ई टू डैश हो जाएगा, और ई थ्री क्या हो जाएगा, ई थ्री डैश हो जाएगा, और ई एन का क्या हो जाएगा, E N dash.
Thank you video देखने के लिए। अगर आप सभी को कुछ भी डाउट हो इन सब सारे टॉपिक्स में से तो आप comment section में कमेंट करके बता सकते हैं। और आप अगर आप 11th के हो, 10th के हो, 12th के हो, किसी भी फील्ड के साइंस कॉमर्स अगर आपको चाहते हो कि मैं सारे एक्सरसाइज भी सॉल्व करूँ तो आप comment section में बता देना। Thank you.